नवंबर मंथ में बहुत सारे लोगों का शादीशुदा जीवन बहुत ही अच्छा बीतेगा। जो लोग अपने पार्टनर से बिछड़े हुए हैं, बातचीत नहीं हो रही है, उनकी रियूनियन होगी, वो एक दूसरे के साथ रिकंसिलिएशन होगा उनका, एक दूसरे को कमिटमेंट देंगे, लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आ रही है बहुत। 444 awakening and angelic guidance में आप सभी का स्वागत है। ओम नमः शिवाय, जय मां दुर्गा। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि वर्गो राशि की इस मंथ में क्या एनर्जी होने वाली है, उनके जीवन में क्या आ रहा है, क्या मैनिफेस्ट हो रहा है और उनकी लाइफ कैसी रहेगी इस नवंबर मंथ में। तो चलिए हम रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। और आपकी जो भी क्वेरीज है आप क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और कुछ व्यूअर्स ने कुछ कमेंट्स दिए हैं कि मैनिफेस्टिंग क्यों ज़रूरी है, या फिर कुछ ने कहा है स्पिरिचुअलिटी का क्या मकसद है या क्या मीनिंग होता है, क्या एग्जैक्ट मीनिंग है, या फिर स्पिरिचुअलिटी में मैनिफेस्टेशन का क्या बेनिफिट्स है, उससे रिलेटेड सवाल किए हैं। या फिर बहुत सारे लोगों को 333, 444, 555 के जो है एंजल नंबर्स जानने हैं, मीनिंग जानने हैं। तो ये सारी वीडियोस जो है वो अपलोड होगी। थोड़े से मैसेजेस से आप लोगों को जवाब देना, तो बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता होती हैं और बहुत सारी चीज़ें हमें एक्सप्लोर भी करनी होती है। तो ये सारे मीनिंग जो है मैं सिर्फ एक लाइन के आंसर में नहीं बता सकती हूँ और इसके लिए मुझे पूरी वीडियो बनानी पड़ेगी, एडिट करना होगा और बहुत सारे टाइम भी लगता है इन सब चीज़ों को करने में, एडिट करने में, वीडियो पर उससे भी ज़्यादा होता है कि आपको अपने माइंड को कंसंट्रेट करना होता है कि फिक्र ना करें, मैं बहुत ही जल्दी वीडियो अपलोड करूंगी। इस रीडिंग में देखते हैं कि वर्गो राशि की क्या एनर्जी होने वाली है नवंबर में। नवंबर में क्या एनर्जी होने वाली है वर्गो राशि के लिए। वर्गो राशि के लिए 2 of water, 4 of fire, marriage की एनर्जी है, यूनियन की एनर्जी है, 5 of earth, king of earth, 9 of water, release, and bottom of the deck wise counsellor.
यहाँ पे जो एनर्जी है नवंबर मंथ में, बहुत सारे लोगों का शादीशुदा जीवन बहुत ही अच्छा बीतेगा। जो लोग अपने पार्टनर से बिछड़े हुए हैं, बातचीत नहीं हो रही है, उनकी रियूनियन होगी, वो एक दूसरे के साथ रिकंसिलिएशन होगा उनका, एक दूसरे को कमिटमेंट देंगे। लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आ रही है, बहुत ज़्यादा धन, बहुत ज़्यादा अच्छा रुपया और एक खुशियाँ, अबेंडेंस जो है आपके लाइफ में आ रहा है। आप सेलिब्रेट करेंगे। ऐसा लग रहा है कि आपकी जॉब, आपके करियर में कोई गुड न्यूज़ मिलेगी आपको, कोई लाइफ में बहुत अच्छी चीज़ें मैनिफेस्ट हो रही है आपके लाइफ में, जिसके कारण आप बहुत ही ज़्यादा सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे हैं। इस नवंबर मंथ में अपने पार्टनर के साथ वो खुशी बांटते हुए नजर आ रहे हैं, या अपनी शादीशुदा जिंदगी से रिलेटेड हो सकता है किसी किसी के लिए यहाँ पर शादी का अपने जो पार्टनर है जिनसे वो प्यार करते हैं या जिनसे वो शादी करना चाहते हैं, तो शादी का भी ऑफर यहाँ पे आ सकता है। कुछ लोगों की यहाँ पे नवंबर मंथ में शादी भी पक्की हो सकती है, यहाँ पे जैसा दिख रहा है। फाइव ऑफ अर्थ का जो कार्ड है उसके बाद आया है किंग ऑफ अर्थ का कार्ड। तो आप वर्गो राशि है और आपके लिए ये कार्ड ना आए तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो आप वैसे भी मटेरियलिस्टिक सोचते हैं, कुछ आपकी आर्थिक तंगी जो हो रखी थी वो उस आर्थिक तंगी से आप बाहर निकलते हुए आ रहे हैं। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। नवंबर मंथ में आपकी आर्थिक तंगी यहाँ पे खत्म होते हुए नजर आ रही है और आप जो भी काम अपने हाथ में लेंगे उस काम में आप सक्सेसफुल होते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे आपकी विशेष ड्रीम्स जो है वो पूरी होते हुई नजर आ रही है। नाइन ऑफ वाटर की यहाँ पे एनर्जी है। कोई पाइसियस पर्सन के साथ आपकी डील हो सकती है, यहाँ पे ये दिख रहा है। आपकी हैप्पीनेस जो है कोई पाइसियस पर्सन के साथ है, वो इंसान आपकी विश पूरी कर सकता है और आप जो चाहते हैं वो किसी पाइसियस इंसान के साथ आपकी पार्टनर की जो है वो पाइसिस, स्कॉर्पियो, कैंसर और एरीज, लियो, सैजिटेरियस के साथ आपकी यूनियन पॉसिबल हो सकती है। अगर आपके पार्टनर एरीज, लियो, सैजिटेरियस या पाइसिस, स्कॉर्पियो, कैंसर में से इन तीनों में से कोई है तो उनके साथ जो है वो यूनियन नजर आ रही है। और अगर वर्गो, टॉरस, कैप्रिकॉर्न है अगर आपके पार्टनर या आप हैं तो उनके साथ आपको कमिटमेंट मिलने के चांसेस यहाँ पे बहुत ही ज्यादा है।
जो इंसान आपको कमिटमेंट देने से भाग रहा था वो इंसान आपको कमिटमेंट देगा। यहाँ पर किसी तरह से फाइनेंशियल गेन दिख रहा है और कोई प्रॉस्पेरिटी दिख रही है आती हुई आपकी तरफ नजर आ रही है। बहुत एक बुरा वक्त जो आपके साथ था, जैसे यहाँ पे देखिए बहुत ही एक गिद्ध है और गिद्ध हाथ पर बैठा हुआ था और ये गिद्ध अब उड़ रहा है, उड़ने की स्थिति में आ गया। यानी जो आपके जिंदगी में जो निगेटिव सिचुएशन थी या फिर जो चीजें आपके अबेंडेंस को रोक रही थी आपके तरफ से आने से, तो वो अब वो खत्म हो चुकी है। वैसी जो निगेटिव एनर्जी वो खत्म हो चुकी है, उसका एंड हुआ है। अब आप जो है आपके लाइफ में, आपके कुंडली में, आपके भाग्य में एक ऐसी एनर्जी आई है जिससे आप सब कुछ पा सकते हैं। आपकी झोली में खुशियां आई है। अगले मंथ से आपका जो भाग्य है वो जगने वाला है और आपकी लर्निंग ट्रेडिशन ये सब कुछ बदलने वाला है। आपको कोई हायर पोजीशन मिल सकता है। हो सकता है कि लर्निंग फील्ड में यानी टीचर के जॉब में भी आप जा सकते हैं। कोई परंपरागत यानी कि यहाँ पे ब्यूटी से रिलेटेड हो या फैशन डिजाइनिंग से हो, कोई भी चीजें आपके लाइफ में मैनिफेस्ट हो रही हैं। यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी आप बढ़ रहे हैं। बहुत ही स्पिरिचुअल और साइकिक हो सकता है, आपकी साइकिक एबिलिटी बहुत बढ़ेगी। यहाँ पे जो दिख रही है आप बहुत ज्यादा साइकिक हो सकते हैं। यहाँ पे नंबर 4 इंपॉर्टेंट है, नंबर 5 इंपॉर्टेंट है, यानी एनर्जी जो है आगे बढ़ते चली जा रही है, यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ भी 4 और 5, 4 5, 45 एंड 45, 4 5 4 5 बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, नोट डाउन कर ले। यहाँ पर भी 4 है तो 4 5 4 5 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आगे बढ़ने का ये नंबर है। और आपके लाइफ में ये चीजें जो है बहुत ही ज्यादा आगे बढ़ेंगी। 5 नंबर जो होता है वो चेंज का नंबर होता है, आगे बढ़ने का नंबर होता है। और 4 नंबर जो होता है वो हीलिंग का नंबर होता है और राहु का भी नंबर होता है अगर न्यूमरोलॉजी की देखो तो ये जो आपके लाइफ में जो है ना, जो भी कंफ्यूजन और जो भी चीजें जो है वो खराब चल रही थी वो हील होंगी और उसमें बदलाव होता हुआ नजर आ रहा है। अगर मैं लव लाइफ की बात करूं तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें लव लाइफ को लेकर के ही हो गई, भाग्य को भी लेकर के होगी। चलो अब देखते हैं कि आपके लाइफ में और भी क्या चीजें मैनिफेस्ट हो रही है। सो आपके लाइफ में क्वीन ऑफ कॉइन्स, आप पैसों के मामले में बहुत आगे बढ़ रहे हो, आपके हैंड में पावर होगा रुपयों को लेकर के, आपकी अर्निंग बढ़ेगी। यहाँ पे ये दिख रही है क्वीन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी में एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही ज्यादा रुपए कमाता है और उसके हाथ में पावर होता है रुपयों को लेकर के। The tower की एनर्जी है यहाँ पे, and the 5 of cups की एनर्जी है यहाँ पे, एंड the सन की एनर्जी भी है यहाँ पे। जो भी सिचुएशन आपके बैड सिचुएशन है वो रिलीज होंगी। 5 ऑफ कप्स लव लाइफ में जो आप अनसेटिस्फाइड या फिर जो ऐसा लग रहा है कि फाइव ऑफ कप्स में कि एक डिजायर की एनर्जी थी किसी को पाने की, और वो फुलफिल यहाँ पे होती हुई नजर आ रही है। लव लाइफ की बात करूं तो आपके लिए मैं देख लेती हूँ कि एंजल की तरफ से क्या गाइडेंस है ईश्वर के आपके लिए, वो भी मैं देख लेती हूँ। तो चलिए हम एंजल के कार्ड्स निकालते हैं, आपके लिए क्या गाइडेंस है। वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों। सो आपके लिए एंजल के गाइडेंस आ गए हैं। लीप, आपके जीवन में ना एक बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, बहुत बड़ा बदलाव। आप आगे बढ़ के तो देखो, यूनिवर्स जो है ना आपके पीछे पीछे आ रही है, आप जो चाहते हो आपको पूरा करने के लिए, आपको देने के लिए। Deep replenishment, retreat, rest, be health. अगर आप बहुत ज्यादा काम कर रहे हो, लगातार काम कर रहे हो, तो थोड़ा आपको रेस्ट करने की जरूरत है। यहाँ पे खुद को आप अपना टाइम दीजिए। और लेम्यूरिया का कार्ड है और creating heaven on earth, it's happening. अपने घर को सजाएं, घरों को सजाएं यहाँ पर, क्योंकि आप इसी अर्थ पे अपने लिए स्वर्ग बना सकते हैं। आप जहां कहीं भी हो, जिस पोजीशन पे हो, अगर आप जो भी काम कर रहे हो उस ही काम को, उस जगह को आप स्वर्ग बना सकते हो अपने मेहनत से, अपने लगन से। तो ये चीजें आपको दिख रही है। आप जो भी काम कर रहे हो पूरी मेहनत से करें, पूरी शिद्दत से करें, पूरी लगन से करें, उसमें अपना 100% दें। और जब आप अपना 100% देंगे तो यहाँ पर आपके लिए बहुत बड़ा रिवॉर्ड, बहुत बड़ा यहाँ पर जॉब, यहाँ पर मनी आपकी तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है अगले मंथ में। तो अगले मंथ के न्यू मून और फुल मून पर बहुत बड़ा एक चेंज है। जैसे कि यहाँ पर ये जो फुल मून जो आज के जा चुका है, यहाँ पर देखिए आप, जो फुल मून जो आके जा चुका है और जो न्यू मून होगा, तो दोनों के बीच में 15 दिन का गैप है। तो इस 15 दिन में ना आपकी एनर्जी जो है, आपको अपनी एनर्जी को हील करना है, अपनी एनर्जी को ग्रो करना है, राइज कराना है और अपने आप को समय देना है ग्रो करने के लिए। तो ये आपके लिए बेस्ट टाइम है। फुल मून से न्यू मून तक का 15 दिन का टाइम है। आप इस एनर्जी को जो है, यानी कि दीपावली तक, दीपावली के बाद आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाओ, अपने काम में लग जाओ। और ये थोड़ा सा जो है रेस्ट करने का भी टाइम है, थोड़ा सा आप थक चुके हो, बहुत आपकी एनर्जी ड्रेन हो चुकी है, तो लेकिन फिर भी आपको मेहनत करना है, आगे बढ़ना है। आपको बहुत लाइफ में मैनिफेस्ट जो भी आप कर रहे हैं वो पूरा होगा, चाहे वो फाइनेंशियल से रिलेटेड हो, फाइनेंस से रिलेटेड हो, या फिर चाहे आपका पार्टनर से रिलेटेड हो। दो ही चीज़ें लेकर के जो है अक्सर इंसान जीवन में दुखी होता है, वो या तो प्यार होता है या तो फिर पैसा होता है। तो दो चीज़ें ही इंसान को दुखी करती है। प्यार ही किसी को नहीं मिलता तब दुखी रहता है, पैसे नहीं होते हैं प्रॉपर वे में तो दुखी होता है। तो ये दो चीज़ें ही इंसान को दुखी करती हैं। तो इनका ना सोच करके अपने वर्क पर ध्यान दे, करियर पर ध्यान दे, आपकी चीज़ें मैनिफेस्ट होते हुए नजर आ रही हैं। आपका जीवन नवंबर मंथ में बहुत ही बदलने वाला, आपके लिए जॉब ऑफर लेटर भी आ सकता है किसी किसी के लिए।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।